नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल पे आज हम बात करेंगे एक अनार के पेड़ के बारे में अनार के पेड़ के हम आपको पूरी जानकारी देंगे क्या आप इसे कब कैसे लगा सकते हैं क्या सीजन है क्या आपको और वर्वर्क की जरूत पड़े हैं और आप इसे कै इसमें ये बीच के माध्यम से उगा हुआ पेड़ है तो आपको ये फर्क जरूर पता रहना चाहिए कि बीच के माध्यम से जो पेड़ उगते हैं उसमें फल आने में काफी टाइम लगता है कब से कब 3-5 साल भी लग जाता है और इसमें जो फल आते हैं वो थोड़े छोटे स से लगाएवे पौदे में क्या फरक होता है तो आप इस पर देख पार होंगे हमारे हैं गहरारा है ुबिसादे प्रूट्स आते हैं वो काफी साइज में बड़े होते हैं अभी आप देखिए पूरे फ्लावर काफी अच्छी तरके से चल रहे हैं क्योंकि आप बात करेंगे इसमें पानी देने की इसमें जो पानी आपको दिया जाता है इसमें एक दिन जो आप छोड़ छोड़ के पानी हम इसमें देंगे क्योंकि यह बड़ा पेट हो चुका है हमारा यह अल्रेडी सॉइल से जमीन में लगावा पौदा है तो अपने आप नुटिरेशन प्राप्त कर लेता है मगर आगर आपका जो पौदा है वो गमले में लगा हुआ है तो उसके लिए आपको दो तिन दिन पानी देजिए क्योंकि देखे अगर आप फ्लावरिंग और फूल लेना चाहते हैं तो थोड़ा पानी लिमिट से ही मतलब देना होता है पौदा को अगर आप भरपूर पानी देते हैं तो पौदा सिर्फ ग्रो करता है आपको नहीं फूल देगा नहीं फल देगा सिर्फ वो ग्रोइंग पीरिड पे रहेगा हर दम अगर आप देखते हैं उसमें जड़ा से फूल कुछ आ रहे हैं तो आप पानी देना थोड़ा कम कर दें और पानी लागे बराबर ही दें ताकि वो फूल से फल में कनवर्ट हो और थोड़ा जो कनवर्ट होने के बाद जो रुक जाता है फल आपका गिरता नहीं है उसके बाद आप पानी देना स्टार्ट करें यह हमारा जमीन में लगावा पौदा है तो इसमें हम साथ दिन में हफ्ते में एक बार पानी देते हैं जो काफी अंदर तक इसके जाता है काफी जड़ों में अच्छी तरह के जो डीप एक देन दो दो दिन में देते हो नॉर्मली वाटरिग के लिए देते हैं इसे यह पौदा चलता है हमारा इसमें काफी आप ऐची फूर्टिंग अच्छी अच्छी हुई है आप फूर्टिंग भी देख रहे होंगे कि छोटे-छोटे फूर्ट निकलने पर वह ज्यादा आपको मैंने पहली बता है कि यह बीच का पौदा है अगर यही पौदा है इतना बड़ा अगर हम ग्राफ्टिंग में कर ले तो करीब करीब अगर आपको एक सीजन में आपको बताऊं तो लगबग से लगबग सासी से सोफल भी आ सकते हैं वन टाइम में और उनका साइज भी दिखाता हूं देखिए बड़े साइज का है इसमें कुछ गिलेरियों अगरा से बचाना होता है देखिए तो वह ऐसे ही फल को आपके खराब कर देती हैं तो यह हमारे फल इस पर आए हुए हैं तो कैसा पेड़ लग रहा है हमारे को आप चबरूर कमेंट में बताना कितना खुबसूरत पेड़ लग रहा है हमारा इसमें फ्लावरिंग इसकी जो रौनक है काफी अच्छी बड़ा रही है और इसमें फ्रूटिंग आप देख सकते हैं तो इसका जो हम हार्वेस्टिंग करेंगे अभी एक से दो बहने में हार्वेस्टिंग करेंगे यह हमारा जो फ अल्रेडी मतलब 50% nutrition और प्राप्त हो जाते हैं किसी पौदे कोस के तुरू और भी अगर आप fertilizer यूज़ करना चाहते तो fertilizer बहुत सारे हैं आप नॉर्मल वर्मी कंपोस्ट यूज़ करिए आपके फ्लावरिंग के बाद आपके फल टेकना स्टार्ट हो जाएंगा नार के तो इसको भी आज माएगो दोस्तों और वीडियो कैसी लगी हो उसे लाइक करें चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें तब तक के लिए हैपी गाडनिंग हमश्कार